hello friends, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का जो हमारा वीडियो है यह एक इंस्ट्रक्शन वीडियो है। जैसे कि आप सभी को पता है कि CGPSC e-pathshala assistant professor 2020 के लिए एक टेस्ट सीरीज कंडक्ट करा रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको step by step one by one बताएंगे कि कैसे आपको पेपर सॉल्व करना है। शुरू में हमने आपको बोला था कि जो भी सदस्य Registration कराएंगे तो उनके ईमेल पर Pdf फॉर्मेट में क्वेश्चन पेपर भेजे जाएंगे और आपको उसे सॉल्व करना है। और आप में से बहुत सारे जो रजिस्टर्ड मेंबर है उनके मैसेज भी आए थे कि जो पेपर है उसे ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाए। तो हमने इस पेपर को ऑनलाइन कराने का डिसीजन लिया है। ये हमारा प्रथम प्रयास है। आ, साथ ही साथ आपको आज की इस वीडियो में हम बताएंगे कि आप CGPSC e-pathshala test series के इस ऑनलाइन एग्जाम को आप कैसे एक्सेस करेंगे, कैसे क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, कैसे क्वेश्चन पेपर को सबमिट करेंगे, कैसे अपने दिए गए प्रश्नों का इंस्टेंट ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपने करेक्ट किए, कौन-कौन से क्वेश्चन आपने रॉन्ग किए हैं, कौन से क्वेश्चन आपने छोड़े हैं। ठीक है, साथ ही साथ आपको chhattishgarh में ओवरऑल रैंकिंग देखने के लिए आपको अपने मार्क्स कैसे सबमिट करने हैं उसकी भी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में बताई जाएगी। पेपर का टाइमिंग भी बता दूं, पेपर जो है उसका लिंक आपके मेल पर सुबह साढ़े आठ बजे आपको फॉरवर्ड कर दिया जाएगा। पेपर में सौ क्वेश्चन है, दो घंटे का समय दिया जाएगा, यानी साढ़े आठ से साढ़े दस तक का समय। उसके बाद पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा आपको आपके मार्क्स कैलकुलेट करके मार्क्स सबमिट करने के लिए। जो सदस्य मार्क्स सबमिट करेंगे उन्हीं की ओवरऑल रैंकिंग इवनिंग तक हम पब्लिश करेंगे। साथ ही साथ पेपर समाप्त होने के तीन से चार घंटे बाद, यानी टेन फोर्टी फाइव का आपका पेपर समाप्त होगा, उसके तीन से चार घंटे बाद जो सदस्य Registration कराया है उनके ईमेल आईडी पर उस दिन का क्वेश्चन पेपर Pdf फॉर्म पे विथ आंसर उनके ईमेल पर भी फॉरवर्ड किया जाएगा। ठीक है, ताकि उस test paper से वो फ्यूचर अपने रेफरेंस के लिए, रिवीजन के लिए, रिवाइज करने के लिए उस पेपर का उपयोग कर सकें। ठीक, तो देखिए स्टेप बाय स्टेप समझते चलिएगा। जो भी सदस्य Registration कराया है उनके ईमेल पर एक मेल आएगा जो आपका CGPSC assistant professor online test series। ठीक, इसको थोड़ा समझिएगा। इसमें आ, लिखा हुआ है नीचे दिए गए आ, test paper link पर क्लिक करके, test paper link मतलब ये वाला test paper link पर क्लिक करके सभी प्रश्नों को ध्यान से पढ़कर दो घंटे की समय सीमा में सॉल्व करने का प्रयास करें। पेपर सॉल्व करने के पश्चात अंतिम में सबमिट बटन पर क्लिक करें। देखेंगे हम कि पेपर सॉल्व करने के बाद लास्ट में आपके हंड्रेड नंबर क्वेश्चन के बाद सबमिट का एक बटन आएगा। इसके पश्चात अपने प्रश्नों का मूल्यांकन करने के लिए व्यू एक्यूरेसी पर क्लिक करेंगे, जिसे हम आगे देखेंगे। ठीक, स्वयं से सही प्रश्नों जो कि ग्रीन कलर में होंगे तथा गलत प्रश्नों रेड कलर की संख्या काउंट करके ईमेल पर भेजे गए दूसरे लिंक, दूसरे लिंक यानी मार्क्स सबमिशन लिंक, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है marks submission, marks submission link पर क्लिक करके अपने मार्क्स सबमिट करें। नीचे लिखा गया है मार्क्स सबमिशन, मार्क्स सबमिट करने वाले अभ्यर्थियों के ही अंतिम रूप से रैंक जारी किए जाएंगे। ठीक है, तो देखिए ये आपका इंस्ट्रक्शन है। तो सबसे पहले हम ये test paper link पर क्लिक करते हैं। जैसे ही हम test paper link पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। इसमें ही बताया गया है कि दो घंटे के समय सीमा में सॉल्व करना है, सबमिट करना है, व्यू एक्यूरेसी पे क्लिक करना है। ठीक है, सबसे पहले हम इसे बेसिक डिटेल भर देते हैं। जैसे कि हमारा यहाँ पे ईमेल भर देते हैं C G P S C e pathshala at the rate Gmail dot com, नाम भी डाल देते हैं C G P S C e pathshala, ठीक, मोबाइल नंबर भी यहाँ डाल देते हैं nine one seven double four five two six five three. ठीक, डिस्ट्रिक्ट डाल देते हैं यहाँ पे। देखिए डिस्ट्रिक्ट के साथ यहाँ पे सिटी भी डालिएगा, जैसे हमारा है भिलाई, भिलाई के बाद ब्रैकेट में करके यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट दुर्ग, ठीक। और जो अदर स्टेट से है, जैसे बहुत से रजिस्ट्रेशन आपके यूपी से आया है, दिल्ली से आया है, तो जो भी सदस्य अदर स्टेट के हैं तो साइड में वो अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम और ब्रैकेट में आपका स्टेट का नाम यहाँ पे मेंशन करेंगे। ठीक है, जब तक ये डिटेल आप सबमिट नहीं करेंगे तब तक आपका जो ये डिटेल आप फिल नहीं करेंगे, जैसे मोबाइल नंबर, डिस्ट्रिक्ट, नाम, जब तक आप इसे फिल नहीं करेंगे तो अंतिम में आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो सबमिट नहीं होगा। ठीक है, कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ से पहला प्रश्न आता है। अभी जो इसमें मैं आंसर टिक करने वाला हूँ वो करेक्ट आंसर नहीं होगा। ठीक है, कुछ कुछ आंसर करेक्ट होंगे और कुछ कुछ आंसर गलत होंगे। तो यहाँ पे जो आंसर लगा रहा हूँ वो सही नहीं है। अंतिम रूप से देखेंगे कौन से आंसर सही होगा। ठीक है, तो देखिए जो भी यहाँ पे आप देख रहे हैं, यहाँ पे चार बबल बने हुए हैं हर एक ऑप्शन के सामने। ठीक, तो उस बबल के सामने ही आपका ये जो भी आप आपके लिए राइट आंसर लग रहा है, आप उसके सामने के बबल को क्लिक कीजिएगा, वो बबल हो जाएगा आपका ब्लू, यानी वो आंसर आपने टिक किया है। जैसे लाखा बाटा क्या है, जैसे ऑप्शन ए है आपका भूमि वितरण एवं राजस्व निर्धारण, बी नरबलि, तीसरा जनजातीय विवाह पद्धति, चौथा मापन इकाई। जैसे मैं इसका आंसर लेता हूँ ए, देखिए ब्लू हो गया, ठीक, यानी आपको वो क्वेश्चन मार्क हो गया। सेकंड, मलकानपुर गिरफ्तारी घटनाक्रम संबंधित है, कंडेल नहर, असहयोग आंदोलन, जंगल सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन। मान लीजिए मैं इसका आंसर लगाता हूँ बी। ठीक, थर्ड, सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय इस प्रदेश में चर्चित पांच पांडवों में धर्मराज किन्हें कहा गया है। ठीक है, इसका आंसर हमें नहीं पता, हम तीसरे नंबर को छोड़ देते हैं। ठीक, चौथा नंबर, निम्नलिखित में से किस वर्ष रायपुर को इस राज्य की राजधानी बनाई गई, अठारह सौ अठारह ए लेते हैं। ठीक, पांचवा, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान किसने पत्र बम के द्वारा सांकेतिक प्रहार की क्रांतिकारी योजना पेश की। ठीक है, तो मान लीजिए पांचवा नंबर का जो आंसर है वो भी हमें नहीं पता, उसे छोड़ दीजिए। छठवां नंबर, किस कलचुरी शासक ने बादल महल का निर्माण किया। ठीक है, तो उसका आंसर हम ले लेते हैं, मान लीजिए आपका राजसिंह। ठीक है, तो एक बार फिर से पूरा एनालिसिस कर लीजिएगा कौन सा आंसर सही है कौन सा आंसर गलत है, और मतलब कौन सा आंसर आपको सही लग रहा है गलत लग रहा है। बीच में आप ऐसे करके आंसर भी अपना ऑप्शन भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन सबमिट करने के बाद आप किसी भी प्रकार का इसमें दोबारा एक्सेस नहीं कर पाएंगे। फिर आप सबमिट करेंगे तो सबमिट करने के बाद आपके सामने फिर से दूसरा विंडो ओपन होगा, C G P S C pathshala assistant director professor test demo. ये जो आपको जो क्वेश्चन दिया गया ये एक डेमो क्वेश्चन है, ये आपको कल होने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको देखने नहीं मिलेंगे। ठीक है, देखिए इसमें लिखा हुआ था एक जगह कि आप व्यू एक्यूरेसी पे क्लिक करेंगे, ठीक है। लिखा हुआ था व्यू एक्यूरेसी, देखिए ये वाला व्यू एक्यूरेसी, आप इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सा आंसर आपके सही हुए हैं, कौन सा आंसर आपके गलत हुए हैं, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी, ठीक। तो हम व्यू एक्यूरेसी पे क्लिक करते हैं, देखिए तो यहाँ आपने जो जो डिटेल फिल किया था वो सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है। अब समझते चलिएगा कि क्वेश्चन आपको कैसे काउंट करने हैं। देखिए सबसे पहले नंबर पर हमने यहाँ डिटेल भरा, वो सारे डिटेल है। फिर देखिए लाखा बाटा, लाखा बाटा वाला एक क्वेश्चन आया। इसमें देखिए लाखा बाटा क्या है, हमने जो आंसर ऑप्शन लगाया था उसके सामने राइट का निशान है और वो भी कौन से कलर में, ग्रीन कलर में, ठीक। जो क्वेश्चन हमारा सही हुआ है वो ग्रीन कलर में है और उसके आगे का जो ऑप्शन जो हमने क्लिक किया था उसके आगे ग्रीन कलर में राइट का निशान है, ठीक। सेकंड क्वेश्चन है मलकानपुर गिरफ्तारी घटनाक्रम संबंधित है, तो जो ऑप्शन हमने असहयोग आंदोलन जो क्लिक किया था वो गलत है, ठीक है। असहयोग आंदोलन वाला जो हमने क्लिक किया था वो गलत है। इसका जो आपका राइट आंसर है, इसका राइट आंसर है आपका भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक। यानी पहला सही हुआ, दूसरा गलत हुआ, ठीक है। उसके बाद फिर तीसरे नंबर पर देखिए, यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इस प्रश्न को हमने अटैम्प्ट ही नहीं किया क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे कि किसी भी ऑप्शन के आगे कोई टिक का निशान नहीं, ठीक। यहाँ पे जो कट का निशान दिया है इसका मतलब ये है कि आपने ये ऑप्शन आपने मतलब ये वाला क्वेश्चन आपने अटैम्प्ट नहीं किया। जो क्वेश्चन आप अटैम्प्ट किए रहेंगे और गलत ऑप्शन दिए रहेंगे तो उसमें आपका ऐसे कट का निशान यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक। ये वाला जो कट का निशान है आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो तीसरा नंबर क्वेश्चन हमने सॉल्व ही नहीं किया है। चौथा नंबर क्वेश्चन यदि हम देखेंगे, चौथा नंबर क्वेश्चन का आंसर लिया था हमने ये, और ये भी आपके ग्रीन कलर में है। तो ये ग्रीन कलर का मतलब है कि आपने कौन से क्वेश्चन सही किए हैं। रेड कलर विथ क्रॉस, यानी जो हम देखेंगे रेड कलर जिसमें क्रॉस के निशान के साथ है, जैसे आपका ये वाला, ठीक, red colour with red colour जो विथ क्रॉस के साथ था, देखिए रेड कलर जो विथ क्रॉस है, है ना, यानी इस प्रश्न को हमने गलत किया है, ठीक है। तो फिर देखिए अब उसके बाद फिर चौथा नंबर क्वेश्चन हमारा सही है। पांचवा नंबर क्वेश्चन, पांचवा नंबर क्वेश्चन को तो हमने आप देखेंगे यहाँ पे कहीं पे भी ऑप्शन में टिक नहीं लगा, यानी इसको भी हमने सॉल्व नहीं किया, ठीक। उसके बाद जो छठवां नंबर है, छठवां नंबर को यदि हम देखेंगे तो छठवां नंबर में देखिए जो छठवां नंबर है, छठवां नंबर में हमने राज सिंह लिया है, ये ऑप्शन सही है क्योंकि यहाँ ग्रीन कलर में है। तो अब थोड़ा ध्यान दीजिएगा कि पेपर इतना तो हम कर लिए, तो अब यहाँ पे ध्यान देना है कि हमको हमारा कितना क्वेश्चन सही हुआ है, कितना क्वेश्चन गलत हुआ है और कौन-कौन से क्वेश्चन हमने छोड़े हैं। काउंट कीजिए, ग्रीन कलर वाला कौन सा है, लाखा बाटा एक सही है, उसके बाद जो रायपुर राजधानी बना दूसरा सही है और तीसरा राज सिंह वाला सही है, यानी हमारे टोटल तीन क्वेश्चन सही हुए। गलत क्वेश्चन कितने हुए हैं, गलत क्वेश्चन यदि आप देखेंगे तो एक असहयोग वाला, असहयोग आंदोलन वाला है जिसे हमने गलत किया है, ठीक, यानी मलकानपुर गिरफ्तारी वाला उसे हमने गलत किया, सेकंड नंबर क्वेश्चन गलत है। थर्ड नंबर क्वेश्चन हमने अटैम्प्ट ही नहीं किया। Fourth number question, fifth sorry fifth number question भी हमने अटैम्प्ट नहीं किया है। यानी टोटल छः क्वेश्चन है, छः में से हमारे तीन क्वेश्चन, एक लाखा बाटा, दूसरा रायपुर राजधानी और तीसरा आपका बादल महल। ये तीन क्वेश्चन हमारे सही है। गलत क्वेश्चन कितने हैं? गलत क्वेश्चन मात्र एक है, मलकानपुर गिरफ्तारी। और छोड़ा कौन सा है हमने? सविनय अवज्ञा आंदोलन वाला एक और आपका पत्रबम, ठीक है। तो यानी तीन क्वेश्चन हमारे सही है, ठीक, इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। यानी हमारे जो राइट क्वेश्चन है, राइट क्वेश्चन की संख्या यहाँ पर हो गई तीन, रॉन्ग क्वेश्चन की संख्या हो गई यहाँ पे एक, और जो क्वेश्चन हमने छोड़ा है यानी लेफ्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन जो हमने छोड़ा है उसकी संख्या हो गई दो। टोटल कितने क्वेश्चन थे? छः क्वेश्चन थे, ठीक। देखिए अब इतना हो गया तो उसके बाद आप फिर से आप अपने मेल पर आएंगे तो मेल पर यहाँ पर आप देखेंगे सेकंड में फिर से यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है मार्क सबमिशन वाला, आपने कैलकुलेट किया है, ठीक है। तो इस मार्क सबमिशन वाले लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक दूसरा फॉर्म ओपन होगा। तो देखिए इसमें फिर से आपको अपना पूरा डिटेल डालना है, CGPSC e-pathshala यानी नाम, ठीक, ईमेल आईडी भी यहाँ पे डाल देंगे, CGPSC e pathshala at the rate Gmail dot com. फिर थर्ड मोबाइल नंबर भी डाल देंगे nine one seven double four five two six five three. Fourth, हमारे कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए थे? तीन क्वेश्चन हमारे करेक्ट हुए थे। गलत कितना हुआ था? एक क्वेश्चन गलत हुआ था। एक क्वेश्चन दो नंबर का है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इसको थोड़ा ध्यान समझिएगा। यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर हमने एक फॉर्मूला यहाँ पर डाला है, देखिए यहाँ पे हमने एक फॉर्मूला लिखा है two R multiply by W, यानी एक सही क्वेश्चन के आर मतलब राइट अटैम्प्ट, यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ राइट अटैम्प्ट, ठीक। एक सही क्वेश्चन के दो नंबर मिलेंगे और गलत क्वेश्चन के आपके पॉइंट सिक्स सेवन, जितने क्वेश्चन आपने गलत किए हैं उसके पॉइंट सिक्स सेवन मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। फॉर एग्जांपल यदि हम बात करें इसमें तो देखिए हमारे क्वेश्चन कितने आ, सही हुए हैं, तीन क्वेश्चन सही हुए, मतलब टू मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है। और हमारे क्वेश्चन गलत कितने हुए हैं, zero point six seven multiply by one, ठीक। तो थ्री, तो हमारे टोटल इसमें मार्क्स कितने हो रहे हैं, ये हो गया तीन क्वेश्चन सही हुआ है तो छः, गलत हुआ है तो ये हो गया आपका ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है। अब इसको आप चाहे तो कैलकुलेटर ओपन करके इसको काउंट भी कर लीजिए। जैसे आ, आपका दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, दो नंबर के तीन क्वेश्चन सही हुए मतलब मिलेगा आपको छः नंबर, और point six seven multiply by गलत कितना हुआ है एक, तो पॉइंट सिक्स सेवन, तो यहाँ पे six minus point six seven करेंगे तो फाइव पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। तो ये जो आपका लास्ट वाला है टोटल मार्क्स, तो आपका मार्क्स हो रहा है फाइव पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। फाइव पॉइंट थ्री थ्री टोटल कितने क्वेश्चन थे, छः क्वेश्चन, छः दूनी बारह, बारह में से आपको मिला है फाइव पॉइंट थ्री थ्री, इसे सबमिट कर दीजिए, ठीक। तो यहाँ पर आपका जैसे ही आप सबमिट करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा आपका काम खत्म, ठीक है। तो ये जो लोग मार्क्स सबमिट करेंगे, ठीक है, केवल उन्हीं लोगों का ही आपका जो रैंक है उसे पब्लिश किया जाएगा। जो लोग मार्क्स सबमिट नहीं करेंगे उनका रैंक, ओवरऑल रैंकिंग chhattishgarh में हम पब्लिश नहीं करेंगे। ठीक है, ठीक एक चीज़ को थोड़ा ध्यान दीजिएगा। आज है आपका 24 मार्च, जो कि आपके registration का आखिरी डेट है। ऐसा नहीं कि आज के बाद registration नहीं होंगे। आज के डेट में जो registration कराएगा उनका जो registration फ़ीस है वो है आपका वन फिफ्टी रुपीज़। ठीक, लेकिन अगर यही registration अगर आप बाद में कराते हैं तो ध्यान दीजिएगा, यानी कल से, यानी ट्वेंटी फिफ्थ मार्च, कल से ट्वेंटी फिफ्थ मार्च से आगे भी registration होंगे, लेकिन registration फ़ीस हो जाएगी आपकी वन सेवेंटी रुपीज़, बीस रुपये का आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना पड़ेगा। तो हो सके तो जहाँ तक हो सके आप अगर इस test series में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आज के डेट में registration करा सकते हैं, वरना आगे registration होंगे जिसके एक्स्ट्रा कॉस्ट ट्वेंटी रुपीज़ आपको पड़ेगा। साथ ही साथ आपको आगे के ऑनलाइन टेस्ट देने मिलेंगे, पीछे के टेस्ट आप ऑनलाइन दे सकते हैं लेकिन आपको ओवरऑल रैंकिंग देखने नहीं मिलेगी। ठीक है, तो चलिए, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा। इसके बावजूद भी अगर कोई डाउट होगा तो आप कॉल करके या व्हाट्सएप के थ्रू फर्दर जानकारी या कोई भी एक्स्ट्रा जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। और जो सदस्य registration कराया है बाद में उनके ईमेल पर भी test paper मेल किए जाएंगे, उसके लिए निश्चिंत रहिए, आंसर की भी मेल किया जाएगा। ठीक, चलिए, धन्यवाद।